हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो रिसेंटली Germanwatch इन्होंने Climate Change Performance Index 2022 का जो ये रिपोर्ट जारी की है यहाँ पे, जहाँ पे भारत की जो रैंक है टेंथ है यहाँ पे। तो ये Climate Change Performance Index यहाँ पे है क्या, इसमें कौन से कौन से पैरामीटर्स में कितने वेटेज दिए जाते हैं और इसकी एनालिसिस के बारे में हम भी डिटेल में डिस्कस करेंगे और उसके साथ इंडिया की जो यहाँ पे परफॉर्मेंस क्या है, कैसी है, उसको भी एनालाइज करेंगे बाकी सारे कंट्रीज के साथ। तो देखिए, from environmental science point of view के हिसाब से बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है, तो इस वीडियो को एंड तक बिल्कुल देखते रहिएगा। और इससे पहले अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले ऐसे ही वीडियोस के नोटिफिकेशन इसी तरह आपको मिलते रहे। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो रिसेंटली Germanwatch ने यहाँ पे Climate Change Performance Index 2020 तो ये रिपोर्ट जो है जारी की है यहाँ पे। तो ये इसका जो सेवनटीन रिपोर्ट है, सत्रहवीं रिपोर्ट है। तो यहाँ पे पिछले तीन सालों से भारत जो है टेंथ रैंकिंग हासिल की हुई है। कंपेरेटिवली अच्छी रैंकिंग है अगर हम लोग देखें दूसरे डेवलप कंट्रीज के हिसाब से यहाँ पे। तो पिछले दस तीन सालों से इंडिया की रैंकिंग टेंथ ही है, इस बार भी टेंथ ही रही। तो यहाँ पे 2022 का जो Climate Change Performance Index, तो यहाँ पे डेनमार्क को जो है चौथा पोजीशन मिला है, स्वीडन को यहाँ पे फिफ्थ और नॉर्वे को सिक्स्थ पोजीशन मिला है। और उसके अलावा अगर देखें यूनाइटेड किंगडम को सातवीं, मोरक्को को आठवीं और चिली जो है इसको नौवीं रैंकिंग यहाँ पे मिला है। तो थोड़ा सा अगर रैंकिंग को भी आप देखेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे पहले दो तीन पोजीशन जो ये खाली है। तो इसका मेन रीजन है कि देखिए सभी कंट्रीज को यहाँ पे अलग-अलग पैरामीटर्स के हिसाब से मार्क किए गए हैं, उनके रैंकिंग दी गई है। लेकिन ये कंट्रीज की परफॉर्मेंस डेनमार्क, स्वीडन, नॉर्वे, इनके अगर देखेंगे आपके स्कैंडिनेवियन कंट्रीज जनरली, इनकी रैंकिंग इतनी भी अच्छी नहीं है कि थर्ड, सेकंड या फर्स्ट पोजीशन पे रखा जाए। यानी कि फर्स्ट, सेकंड और थर्ड पोजीशन पे आने के लिए जो भी मिनिमम क्राइटेरिया है इन कंट्रीज ने, किसी भी कंट्रीज ने यहाँ पे फुलफिल नहीं की है। तो डेनमार्क को इसके हिसाब से चौथे पोजीशन से ही शुरू करना पड़ा है। यहाँ पे ज्यादातर ऐसे केसेस में जो स्कैंडिनेवियन कंट्रीज आप देख सकते हैं काफी ज्यादा अच्छे परफॉर्म करते हैं और उसके कंपैरिजन में अगर देखेंगे भारत ने कंपेरेटिवली अच्छी परफॉर्म की है। तो ओवर द ईयर्स अगर देखेंगे हम 2014 में इंडिया की रैंकिंग 31 थी, ग्रेजुअली हमने काफी सुधार किया यहाँ पे। 2016 आते होते यहाँ पे 20 रैंकिंग हो गई, फिर 14 2017 में, 11 2008 में, 2019 में हमने नौवीं रैंकिंग हासिल कर दी थी, फिर 2020 और 21 से लगातार हम लोग 10वीं रैंकिंग हासिल करते हुए आ रहे हैं। तो इसके बारे में भी हम एनालाइज करेंगे यहाँ पे।
तो पहले डिस्कस कर लेते हैं कि Climate Change Performance Index यानी कि CCPI यहाँ पे है क्या। तो ये क्या है, एक इंडिपेंडेंट मॉनिटरिंग टूल है। यहाँ पे कंट्रीज की जो क्लाइमेट परफॉर्मेंस के लिए हर कंट्रीज यहाँ पे कैसे काम कर रही है उसको यहाँ पे मॉनिटर करके उसके रिपोर्ट को पब्लिश करती है और ये जो पब्लिश करती हुई आ रही है 2005 से, तो ये जो है उसके हिसाब से इसकी सत्रहवीं रिपोर्ट थी। तो ये कंप्लीट जो है CCPI यानी कि Climate Change Performance Index, इसको कंपाइल किया जाता है Germanwatch, एक न्यू क्लाइमेट इंस्टीट्यूट है और क्लाइमेट एक्शन नेटवर्क भी है। तो इन्होंने टोटल 57 कंट्रीज को इसमें इवालुएट किया और यूरोपियन यूनियन को भी यहाँ पे इवालुएट किया है। तो मेनली देखिए यही सब कंट्रीज है जो पूरे दुनिया का लगभग 90% जो है global green house gas emit करती है। तो बाकी सारी कंट्रीज को इसीलिए कंसीडर नहीं किया गया कि उन लोग के तरफ से जो है ग्रीन हाउस गैस एमिशन से कंट्रीब्यूशन कंपेरेटिवली कम है, लेकिन इन सब कंट्रीज की अगर देखा जाए टोटल 90% से ज्यादा दुनिया की टोटल ग्रीन हाउस गैस जो है एमिशन करती है यहाँ पे। तो थोड़ा सा अगर हम लोग पैरामीटर्स जो है, जो भी पैरामीटर्स काफी इंपॉर्टेंट होते हैं, आपको कभी-कभी प्रश्न में डायरेक्ट भी पूछे जा सकते हैं। तो चार कैटेगरी में इनको डिवाइड किया गया है कि ग्रीन हाउस गैस एमिशन जो है जो भी कंट्री यहाँ पे कर रही है उसके लिए 40% वेटेज दिया गया है यहाँ पे। रिन्यूएबल एनर्जी के लिए जो भी कंट्री रिन्यूएबल एनर्जी के लिए कितना काम कर रही है उसके लिए 20% वेटेज दिए गए हैं। एनर्जी यूजेस के हिसाब से यहाँ पे 20% और क्लाइमेट चेंजिंग पॉलिसीज के लिए एक कंट्री कितनी काम कर रही है उसके लिए 20% वेटेज दिए गए हैं यहाँ पे। तो ये जो CCPI ये यूनिक क्लाइमेट पॉलिसी अपना रही है यहाँ पे, तो कंट्रीज की यहाँ पे खुद की पॉलिसीज क्या है। देखिए भारत में भी कितने सारे क्लाइमेट चेंजिंग पॉलिसीज भारत ने अप्लाई किए हैं। यहाँ पे बी एस सिक्स हो गई, यहाँ पे अलग-अलग काफी सारे पॉलिसीज है। तो इसके हिसाब से जो है यहाँ पे उन कंट्रीज की पॉलिसी डिजाइनिंग कैसी होती है सब कुछ मॉनिटर किया गया है on the basis of Paris climate agreement goals. तो पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट गोल में यहाँ बोला गया था कि ग्लोबल एवरेज टेम्परेचर 1.5 डिग्री सेंटीग्रेड से जो इंक्रीज हो रही है उससे कम तक रखनी है। तो सभी कंट्रीज की यहाँ पे जिम्मेदारी होती है कि यहाँ पे जो जितने कम से कम कार्बन डाइऑक्साइड एमिट करे, जो ग्रीनरी को प्रमोट करे यहाँ पे, तो अलग-अलग कंट्रीज ने अलग-अलग पॉलिसीज उसके हिसाब से डिजाइन की गई है यहाँ पे। तो भारत की अगर परफॉर्मेंस देखें तो, तो भारत की टोटल स्कोर जो है 63.98, तो इसमें हिसाब से भारत को 10वीं रैंकिंग हासिल की है। तो यहाँ पे भारत को कहा गया है कि एक्सेप्ट रिन्यूएबल एनर्जी कैटेगरी के अलावा भारत को तकरीबन हर कैटेगरी में हाई परफॉर्मेंस, अच्छा रैंकिंग हासिल हुआ है। रिन्यूएबल एनर्जी को अगर देखा जाए तो उसमें भारत ने मीडियम रैंकिंग हासिल की है। लेकिन रिपोर्ट में यहाँ पे ये भी कहा गया है कि लो पर कैपिटा एमिशन, तो पर कैपिटा एमिशन हम लोग कैसे समझ सकते हैं कि मान लीजिए कि जितने कार्बन डाइऑक्साइड एमिट कर रही है, मान लीजिए कि पूरे भारत में जो है 100 टन कार्बन डाइऑक्साइड एमिट की, तो इसको जो डिवाइड किया जाएगा नंबर ऑफ पॉपुलेशन के हिसाब से, तो भारत में because population बहुत ही ज्यादा है तो इसका रिजल्ट काफी कम आएगा। लेकिन अगर आप देखेंगे कि सपोज मान लीजिए यूके, तो यूके ने अगर 20 टन भी कार्बन डाइऑक्साइड एमिट किए हैं लेकिन पॉपुलेशन उनकी कम है, तो पॉपुलेशन कम होने की वजह से क्या होगा कि ये जो है डेटा जो निकल के आएगा ये इंडिया के मुकाबले ज्यादा होगा, तो इसका इंडिया को डेफिनेटली काफी फायदा मिला है यहाँ पे। तो अगर देखा जाए यहाँ पे ग्रीन हाउस गैस एमिशन में जो अच्छी रैंकिंग अगर देखा जाए, स्वीडन, इजिप्ट, चिले और यूके को टॉप सेवन रैंकिंग में हासिल हुई है और भारत को ट्वेल्व रैंकिंग हासिल हुई है। तो इसको अगर हम लोग थोड़ा सा जूम इन करके देखेंगे तो ग्रीन हाउस गैसेस एमिशन में 40 परसेंट, रिन्यूएबल एनर्जी में 20 परसेंट, एनर्जी यूजेस में 20 परसेंट और क्लाइमेट चेंज पॉलिसी में 20 परसेंट। तो आप देख सकते हैं कौन सी कौन सी कंट्रीज को यहाँ पे ग्रीन हाउस गैस एमिशन में देखें आप, स्वीडन हो गई, यहाँ पे यूके हो गई, सो इन कंट्रीज को, चिले हो गई, काफी अच्छी रैंकिंग हासिल हुई है। इंडिया को थोड़ी सी यहाँ पे कंपेरेटिवली कम रैंकिंग हासिल हुई है। जो अगर बात करेंगे रिन्यूएबल एनर्जी में, देखिए नॉर्वे यहाँ पे देख सकते हैं स्कैंडिनेवियन कंट्रीज कितनी ज्यादा काम कर रही है रिन्यूएबल एनर्जी पे, लेकिन इंडिया की परफॉर्मेंस यहाँ पे देखिए बहुत ही ज्यादा कम है, कंपेरेटिवली 9.2 ही, 9.1010 ही है, काफी कम है अगर इन लोगों के मुकाबले देखा जाए। अगर बात करेंगे यहाँ पे एनर्जी यूजेस के हिसाब से तो यहाँ पे आ, काफी कंट्रीज ने काफी अच्छे परफॉर्म किया है कंपैरिजन टू इंडिया। तो ओवरऑल अगर क्लाइमेट चेंज पॉलिसीज में अगर देखा जाए तो बाकी सब कंट्रीज ने भी यहाँ पे टॉप कंट्रीज ने काफी अच्छे परफॉर्म किया है, लेकिन इंडिया को यहाँ पे काफी काम करना बाकी है। तो ऐसे रिपोर्ट से देखिए बहुत डिटेल में एनालिसिस होती है, कौन सी कंट्रीज की पॉलिसीज क्या है, रिन्यूएबल एनर्जी के लिए क्या काम कर रही है, यहाँ पे जो ग्रीन हाउस गैस एमिट कर रही है यहाँ पे कैसे कर रही है, यहाँ पे ग्लोबल वार्मिंग को जो अगर कुछ क्षति पहुंची है तो उसके हिसाब से हर कंट्री अपने आप को इवालुएट करेगी, मेन मकसद यही है, और उसके हिसाब से अपने पॉलिसीज में चेंजेस आएंगी। अगर यहाँ पे बहुत ज़्यादा कंट्रीज में यहाँ पॉल्यूशन बढ़ रही है तो उनको भी कंट्रीज को सामने लाना पड़ेगा। तो काइंड ऑफ ये एक जो है रिजल्ट है, एग्जाम की जैसे कि रिजल्ट होती है, तो कंट्रीज को यहाँ पे जो भी नीचे आती है, यहाँ पे आप देख सकते हैं यूएसए के नाम भी टॉप टेन में नहीं है, तो यूएसए हो गई, यहाँ पे चाइना हो गई, ऐसे कंट्रीज को काफ़ी ज़्यादा सुधार की ज़रूरत है यहाँ पे। तो इन सब कंट्रीज को जब सामने आएंगे तभी यहाँ पे जो है ग्लोबली जो है क्लाइमेट चेंज जो हो रही है बहुत डिजास्टर, तो उसको कंट्रोल किया जा सकता है। तो ये था हम लोग का complete analysis regarding the climate change performance index 2022 का रिपोर्ट, जहां पे भारत की रैंकिंग जो है टेंथ है। तो आशा करते हैं इससे आपको बहुत कुछ चीजें सीखने को मिला होगा। और ये वीडियो अगर आप लोग को अच्छा लगे इसको प्लीज लाइक कीजिए, इसको सब्सक्राइब कीजिए, इसको शेयर कर दीजिए, क्योंकि ऐसे वीडियोस बनाने के लिए हम लोग को बहुत ज्यादा मेहनत और रिसर्च की जरूरत होती है और आप लोग का सपोर्ट हम लोग को बहुत ज्यादा इंस्पायर करता है और भी हार्डवर्क करने के लिए। तो आज के लिए बस इतना ही, देखते रहिए Study Rise, take care, thank you and जय हिंद।